वेलकम व्यूअर्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका New Knowledge चैनल में। और आज हम बात करेंगे Vodafone Idea के बारे में और कुछ मुझे जो इसमें प्रोबेबिलिटी लगती है मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। हो सकता है कि कुछ लोग मेरी बात से असहमत हों, लेकिन दोस्तों मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है देखने का चीज़ों को, और जो ज़्यादातर मेरी प्रोबेबिलिटी जो है दोस्तों वो हमेशा तो नहीं, लेकिन 90 प्लस टाइम सही साबित हुई है। सो दोस्तों अगर थोड़ा सा भी आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे या मेरी जो प्रोबेबिलिटी लगती है जो मुझे आ, पूरे सिनेरियो को या पूरे अपडेट को न्यूज़ को एनालाइज करने के बाद, सो आप लोगों को अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो दोस्तों पहले नेगेटिव न्यूज़ की बात कर लेते हैं। इसमें बहुत सारे नेगेटिव न्यूज़ ऑलरेडी आई हुई हैं, इसीलिए ये शेयर बिल्कुल भी भाग नहीं पा रहा, मान लीजिए चल तक नहीं पा रहा। ये देखिए वोडाफोन जो सीटीओ है उनका रिजाइन। दूसरी अपडेट थी वोडाफोन की लीगल टीम चले गई, और लीगल टीम जाने से दोस्तों जाहिर सी बात है ये सब ना बहुत बैड न्यूज मार्केट के सेंटीमेंट ख़राब करती है। और उसके बाद कुछ कंपनियों ने जो इसके टारगेट बताए हैं कि ये पाँच रुपये जा सकता है, किसी ने बोला अपना एक बार जो इसका लोअर जो लेवल है उसको ये टच कर सकता है। तो दोस्तों बहुत पैनिक क्रिएट किया गया मार्केट में और बहुत किया भी जा रहा है। बेसिकली इसके पीछे जो मुझे लगता है ऑपरेटर्स भी हो सकते हैं, और एक्चुअल कंडीशन तो दोस्तों Vodafone Idea की बैलेंस शीट की ख़राब है ही, उसमें नो डाउट। और दोस्तों जहाँ तक मुझे लगता है जो अभी ये शेयर प्रेशर में ट्रेड कर रहे हैं उसके पीछे one of the main reason है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। और ये लेटेस्ट भी है, जो मैंने न्यूज़ दिखाई वो ओल्ड थी दोस्तों। सो ओल्ड में इसलिए शो कर रहा था कि ये सब इसके साथ होता गया, ये अपडेट आते गए, इसलिए आज ये आठ से नौ रुपये से आगे बढ़ ही नहीं पा रहा। तो दोस्तों अभी जो डॉट है, जो ए आर ड्यू का मामला है, उसमें अभी थोड़ा सा एक क्लियरिटी वाला संदर्भ बचा हुआ है जो मुझे लगता है इस अपडेट के अकॉर्डिंग, क्योंकि जो ऑर्डर था उसके अकॉर्डिंग मार्च 21 तक इनको 10% पेमेंट करनी थी, लेकिन टेलीकॉम कंपनियां कह रही हैं कि उनने तो ऑलरेडी 10% से ऊपर पेमेंट करा हुआ है और उसको वो as an advance payment consider कर रहे हैं। सो दोस्तों वहीं डॉट का कहना है कि ये 10% जो बकाया है उसका करना है। तो मेरे हिसाब से ये थोड़ा सा एक उलझन वाला रीज़न हो सकता है और इसकी क्लियरिटी मैंने तो सर्च करा, मुझे नहीं मिली है कि फाइनलाइज इसमें क्या हुआ है, लेकिन वन ऑफ द रीज़न और मेन रीज़न यही है दोस्तों कि अगर इनको भारतीय और क्या बोलते हैं वोडाफोन को अगर ये पेमेंट करनी पड़ जाती है तो जाहिर सी बात है ये शेयर और प्रेशर में आएंगे और जो लोअर टारगेट दिखाए हुए हैं पाँच रुपये छः रुपये वहाँ तक ये टच कर सकता है दोस्तों, क्योंकि हैवी अमाउंट है और इसकी बैलेंस शीट आपको पता ही है। फिर सेकंड क्वार्टर भी लॉस ही पोस्ट करा है। हालांकि फर्स्ट क्वार्टर के अकॉर्डिंग थोड़ा सा पॉजिटिव सिनेरियो गया है और फर्स्ट क्वार्टर में जो इतना अत्यधिक लॉस पोस्ट करा था उसके अकॉर्डिंग लॉस बहुत कम दिखाया गया है। हालांकि सब्सक्राइबर बेस भी इनका कम हुआ है क्वार्टर टू में, लेकिन दोस्तों जब कंपनी आईसीयू में घूम रही हो, मीन्स पता नहीं चल रहा हो कि क्या होगा कैसे होगा, तो जाहिर सी बात है बिजनेस इफेक्ट होना स्वाभाविक है। और अब थोड़ा सा जब इसका फैसला आया है कि पेमेंट टर्म्स इनको मिला है, उसके बाद क्या होगा, <clears throat> तो उसमें दोस्तों यही है, ये वाला पॉइंट अगर क्लियर हो जाता है तो जाहिर सी बात है एक अप मूव हमें देखने को मिलेगा इसके अंदर। और अगर ये फैसला इनके अगेंस्ट चले जाता है तो जाहिर सी बात है वोडाफोन में फिर थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। और दोस्तों अब आइए थोड़ा सा बात करते हैं कि अप मूव आएगा इसमें और जो बेहतरीन टारगेट हमें भविष्य में देखने को मिल सकते हैं उसके पीछे क्या रीजंस हो सकते हैं। सो दोस्तों ग्यारह नवंबर का पत्राचार है ये Vodafone Idea का B S E N S E के साथ। उन्होंने इसमें मेंशन किया हुआ है कि उन्होंने एक मीटिंग या इन्वेस्टर के साथ जो <clears throat> एनालिस्ट हैं उनके साथ मीटिंग करी है और उनका नाम है दोस्तों बैंक ऑफ अमेरिका, और उनके साथ ग्यारह नवंबर को ग्रुप मीटिंग हुई है। सो दोस्तों ये एक मूव है, तो और इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा ना ओल्ड न्यूज़ से आपको अवगत होना चाहिए। मैं शेयर करता हूँ। ये देखिए दोस्तों ये 2019 की अपडेट है और आप देख सकते हो इसमें जो फाइबर एसेट सेल की बात की गई थी 130 बिलियन की, उसमें अमेरिका का बैंक ऑफ अमेरिका का नाम भी है मेंशन। सो अगर ये मीटिंग उनके साथ हो रही है और जो इनकी डील चल रही थी, तो हम थोड़ा सा एक कह सकते हो कि कनेक्शन जो लगता है कि यही होगा चांसेस पूरे पूरे, क्योंकि आइडिया के पास कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं कि अगर कुछ अच्छा करना है तो उसको अपना जो ख़राब चीज़ें हैं उसको निकाल के और अपना बिजनेस पे फोकस करना चाहिए। सो मेरे हिसाब से तो ये रीज़न है ये मीटिंग का। क्योंकि दोस्तों एक और अपडेट था सितंबर 2020 का, आप देख सकते हो उसमें सब सब लिखा है Vodafone Idea is considering Raising dollar one two one five billion initially through equity and is in talk with local and overseas investment banker. और दोस्तों इसके अंदर भी बैंक ऑफ अमेरिका का नाम है। सो दोस्तों मीन्स ये लोग पूरी तरह कह सकते हो कि फंड रेज के लिए कोशिश कर रहे हैं और इनकी बैंक ऑफ अमेरिका के साथ जो एक मीटिंग है, कॉन्फ्रेंस है, उसकी जानकारी इनने बी एस ई एन को दी है, वो हो चुकी है। सो चांसेस लग रहे हैं दोस्तों कुछ अपडेट आना चाहिए, क्योंकि ये तो इनकी टॉक पहले से चल रही थी और मे भी शायद बैंक ऑफ अमेरिका या कोई भी अदर इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर ये वेट कर रहा था कि एजीआर का फैसला पहले आ जाए, उसके बाद ही हम आगे बढ़ाएंगे। तो जाहिर सी बात है जब लीगल केस चल रहा होता है तो कोई भी अपने पैसे या पूंजी नहीं फंसाता। तो मुझे जो लगता है अगर इसके अंदर बहुत ज़्यादा संभावना है कि हमें बहुत अच्छा एक फंड रेजिंग वाला अपडेट बहुत जल्द देखने को मिल सकता है विद इन नवंबर, जो मुझे लगता है। और इस वजह से ये शेयर भागेंगे और आप लोग पकड़ नहीं पाओगे। और दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता ही है, Vodafone Idea ने अपनी ब्रांड भी नई क्रिएट करी है, नई बनाई है, उसकी ये ब्रांडिंग भी कर रहे हैं। और कोई भी कंपनी अगर रीब्रांडिंग करती है तो दोस्तों जाहिर सी बात है उसको थोड़ा सा उसका बेनिफिट या कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए ज़रूर होता है। सो Vodafone Idea ने भी वी आई की नई ब्रांडिंग करी है, आप लोगों को सब अवगत होगा। और ये नए नए प्लान, नए नए मीन्स अट्रैक्टिव मूव लाते जा रहे हैं बिजनेस में, और जो कि हमें अगले क्वार्टर्स में इम्प्रूवमेंट देखने को मिल सकती है। सो दोस्तों मेरा तो इसमें ये मानना है, अगर आप लॉन्ग अवधि वाले निवेशक हैं, कैपिटल इन्वेस्टमेंट में आप बिलीव रखते हैं instead of stock trading. So दोस्तों अगर आप लॉन्ग टर्म कैपिटल इन्वेस्टमेंट के थ्रू कैपिटल अर्न करना चाहते हैं तो ये स्टॉक लंबे समय के लिए बहुत अच्छा है, जो मुझे लगता है, क्योंकि टेलीकॉम कंपनी इतनी ज़्यादा है नहीं हमारे इंडिया के अंदर, और जो भी बिजनेस है वो गिनी चुनी दो तीन कंपनियों के पास है। सो जाहिर सी बात है अगर इनकी जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है अगर वो थोड़ा रिड्यूस हो जाती है या ख़त्म हो जाती है तो ये ग्रो करेगी दोस्तों, जो मुझे लगता है। और प्लान ला रहे हैं नए नए, रीब्रांडिंग हो रही है, इन्वेस्टमेंट की बात चल रही है। सो दोस्तों ये सब सिनेरियो एक अच्छे मूव की ओर संकेत देते हैं और ये मेरी प्रोबेबिलिटी है कि हमें बहुत जल्द इसके अंदर बहुत अच्छे टारगेट देखने को मिलेंगे। बस एक पॉजिटिव अपडेट का वेट है। और ये एक एजुकेशनल चैनल है दोस्तों, कोई भी डिसीजन अपने financial advisor से पूछ के लीजिएगा, डिस्कस करने के बाद लीजिएगा। और निगेटिव यही है दोस्तों, जो एजीआर वाला है अगर उनको पेमेंट करनी पड़ जाती है, अभी नोटिस आता है, ऐसा कुछ हो जाता है बाय चांस, तो फिर थोड़ा सा ये शेयर मैंने बताया ना आपको लोअर टारगेट भी दिखा सकते हैं। सो ये जो प्रोबेबिलिटी मुझे नज़र आ रही है दोस्तों, मैंने शेयर की है।
मैं मानता हूँ कुछ लोग डिसएग्री होंगे, लेकिन जो मुझे पूरा सिनेरियो मेरे को लगा समराइज करके वो ये है कि लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर बिल्कुल भी गलत नहीं है, बहुत अच्छा रहेगा। थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।